दोस्तों नो मस्कार आप देख रहें गर्केट एंडियाओ डेली गर्केट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है अस्तारीक हो चुकी है 30 नौवंबर 2020 और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज दिन पर की गर्केट से जुड़ी सबी टोप कवरों के बारे में जहां पर एक तरफ भारत और उस्टेले के बीच खेली गई वंडे सीरीज में भारत की करारी सिकस्त के बाद कफ्तान विराट को ली काफी ज्यादा निरास दिखाई दिये वही दूसरी तरफ भारत और इंग्लेंड के बीच होने वाली सिरीज के सेड्यूल को लेकर बिसेश्याई ओफिसियल्स की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट निकल करा रहा है और उसके अलावा भी यहां पर गर्केट से जुड़ी हुई बहुत सारी बड़ी बड़ी खबरे निकल करा रही है और इस वीडियो में हम इन सभी खबरों के बारे में वन बाई वन पूरी तरह से विश्तार से खुलकर बादचीत करने वाले हैं इसलिए आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए गर्गेट जगत से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सब से पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे सिखर के इंडिया को सब्सक्राइबर के बैल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों सबसे पहले में आप सभी लोगों को बताना चाहिए दिया आप सभी लोग क्रिकेट से जुड़े सभी अपडेट्स और साथ ही साथ सभी मैचों की फेंटसी टीम जानना चाहते है तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जुरूर जोइन कर लीजिए आप टेलिग्राम पर जाकर क्रिकेट इंडिया सीरो सर्ष कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स और कमेंट बोक्स में आपको लिंक मिल जाएगा आप जाकर फटापर जोइन कर लीजिए वहाँ पर आपको क्रिकेट से जुड़ा हर एक छोटा मोटा अपडेट सबसे पहले देखने को मिलने वाला है तो चलिए बिना समय को आई अब हम बात करते हैं दिन बर्गिकर केट से जुड़ी सबेटोप कवरों की तो पहली और सबसे बड़ी कवर यहाँ पर निकल कर आ रही है भारत और उस्टेलिया के बीच खेली जा रही वंडे शिरीज को लेकर जहाँ पर इस शिरीज का दूसरा वंडे मुकाबला कल सिडनी के मैदान पर खेला गया था और वहाँ पर फिर से भारतिय टीम के गेंदवाज टोटली फ्लोप नजराए बल्ले बाज एक कुछ खास नहीं कर पाई जिसके चलते ही यहाँ पर दूसरे वंडे मैच में भी ओस्टेलियन टीम को बहुती जबर्दस्त जीत मिली और यहाँ पर ओस्टेलियन टीम ने इस शिरीज को दो जीरों से अपने नाम कर लिया है और इस शिरीज का रिजल्ट आने के बाद भारतिय टीम के कप्तान को लिने हार की वजों की बारें बातचीत की जहां पर उन्होंने कहा कि सबसे पहले हमारे गेंदबाज यहां पर कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाए शुरुवात में विकेट नहीं निकाल पाए जिसके चलते यह हैं मैच काफी ज्यादा हाइज स्कोरिंग हो गया अंत म वाजैसे यहां पर भारतिय टीम को इस मुकाबले में करारी सी करस्त मिली लेकिन इस हार से एक बंदा बहुती ज्यादा कुछ है जिहां मैं बात कर रहा हूं सुबन देगी जिसकी फोटो आप सभी लोग स्क्रिंड पर देख पारेंगे जहां पर एक तरफ उस्टेलिया टी में मुंपई इंडियंस खाई सा थे पूरे के पूरे सीजन में वो बैंच पर बैठे रहे जिसके बाद वो वापिस अपनी कंट्री उस्टेलिया से ले गए थे उस्टेलिया में जाने के बाद वो क्वीन्स लेंड टी ट्वेंटी प्रेमियर लीग खेले तो वहां पर उन् वो बिइस लंबे-लंबे संक्के लगाए जी हां 20 संके लगाकर यहां पर एक बहुत ही बड़ा रिकोर्ड क्रिशलिं ने अपने नाम कर ले और बहुत याक्रामक बलेवाजी हमें यहां पर इस लीग में क्रिशलिं की तरफ से देखने को मिली उसके बाद हम बात करते हैं अगली कबर की तो यह कबर निकल कर आ रहे हैं डैविड वर्नर को ले कर जी हां कल भारत रोश्चेले के बीच के ले गए सेकंड वंडी मैस के दुरान जिस वक्त पर डैविड वर्नर फिल्डिंग कर रहे थे और शिकर्द वन ने जैसे ही सोट के ला था उस सोट की वह जैसे इस टीम के ओपनर बले बाज डैविड वर्नर इंजर्ड हो गए थे हाला कि उस वक्त पर तो यह इंजरी नोर्मल ही लग रहे थे और हो सकता था कि यहां पर अगले मैस को मिश करने वाले लेकिन अब मिश करे या ना करे भारतिय टीम यहां पर इस सीरीज को अपने हाथ से उसके बाद हम बात करते हैं अगली कबर की तो यह कबर निकल करा रहे विराट कोली को लेकर जिहां कल के मैस में विराट कोली ने वहोती जबर्दस पारी के और उस पारी के साथ ही विराट कोली ने एक बढ़ा रिकोर्ड अपने नाम कर लिया है जिहां भारते कप्तान विर बाइस हजार से ज्यादा इंटरनेशनल रन हो गई और ऐसा करने वाले वो पूरे संसार के आठवे खिलाड़ी बन गई और तीसरे भारते खिलाड़ी बने हैं जिनोंने इंटरनेशनल गेट में बाइस हजार रन बना लिये हैं उसके बाद हम बात करते हैं अगली कबर की तो है खबर निकल कर आ रही है भारत और इंग्लेंड के बीच होने वाली सीरीज को लेकर और मैंने आप सभी को बताया थे कि भारत रोश्टले की बीजो फिलाल सीरीज चल रही है इस सीरीज के जस्ट बाद इंग्लेंड की टीम भारत के दोरे पराने वाली है जहां पर भारत और इंग्लेंड आपस में 12 मैचों की बहुती सांदार सीरीज केलने वाले हैं जिस दोरान 3 वंडे 4 टेस्ट और 5 टी 20 मैचों की सीरीज होने वाली है और इस सीरीज के सेड्यूल को लेकर विर्सिश्याई ओफिसियल की तरफ से एक बहुती बड़ी खबर यहां पर निकल करा रही है जिया मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि रिपोर्ट कुछ ऐसी कि जो अब ये वीक स्टार्ट हो रहा है आज से इसी वीक के बीच में हमें भारत और इंग्लेंड के बीच होने वाली सीरीज का पूरा का पूरा सेडियूल ओफिशियली आधिकारिक तोर पर देखने को मिल जाएगा और जैसे ही सेडियूल आएगा तो वही सबसे पहले अपडेट आपको करकेट इंडिया पर ही मिलने वाला है उसके पाद हम बात करते हैं अगली कबर की तो यह कबर निकलकर आरी इंटरनेशनल गर्केट को ले कर दिया फिलाल तीन इंटरनेशनल सेरीज चल रहे और जहां पर तीनों ही इंटरनेशनल सेरीजों का result आचुका है पहली सीरीज भारत और यहां पर उस्टेलिया की बी चल रही है यहां पर दोनों मुकाबलों ने उस्टेलिया ने जीत राज करके सीरीज को अपने नाम कर लिया है दूसरी सीरीज यहां पर न्यूजिलेंड और वेस्ट इंडीज के बीच के लिए जा रही है जहां पर दोनों टी-ट्वेंटी मैचों में जीत दर्ज करके इस सीरीज को जीत ले आजिए यहां पर तीरोई सीरीजों का रिजल्ट केवल दो-दो मैचों के बाद आ चुका है उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल कर आ रहे हैं रोही शर्मा को लेकर और रोही शर यानि National Cricket Academy की तरफ से एक बहुत ही बड़ी रिपोर्ट निकल कर आ रहे हैं जहां पर बताया जा रहा है कि रोही शर्मा भारत और रोश्टेलिया के बीच होने वाली टेस्ट सीरीज में खेलने के लिए पूरी तरह से फिट हो चुके हैं और वो पहले टेस्ट से ही यहां प पहले टेस्ट मैच में उनका खेलना मुझे तो काफी ज़्यादा संदिक लग रहा है लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कैसी लगी आज कि यह सभी खबरें हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी रहे फिलाल किस वीडियों बस इतना ही ज़्यादा में ज्यादित इन्व कर दिस का इन्वायदा आपको कि एला Jugend